नमस्कार साथियों, Polytechnic Pathshala यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज आपको analog_electronics पढ़ाएंगे फर्स्ट ईयर के लिए। analog_electronics, ठीक है। तो analog_electronics में आपको जैसा कि, अ, प्योर Semiconductor आपको क्या कर दिया गया है, पढ़ा दिया गया है। और आज हम आपको, अ, एक्सट्रिंसिक Semiconductor पढ़ाएंगे। एक्सट्रिंसिक Semiconductor, एक्सट्रिंसिक Semiconductor. तो एक्सट्रिंसिक Semiconductor की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर लिखेंगे कि जब इंट्रिंसिक Semiconductor में third group, third group and third group या फिफ्थ ग्रुप, फिफ्थ ग्रुप की इम्प्योरिटी, इम्प्योरिटी मिलाई जाती है, मिलाई जाती है तो, तो इसे एक्सट्रिंसिक, एक्सट्रिंसिक Semiconductor कहते हैं। इसे एक्सट्रिंसिक Semiconductor कहते हैं, बाह्य अर्धचालक, या इसी को या करके इम्प्योर Semiconductor, इम्प्योर Semiconductor, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए एक्सट्रिंसिक Semiconductor, एक्सट्रिंसिक Semiconductor बराबर क्या हो जाएगा, intrinsic Semiconductor, intrinsic Semiconductor plus fifth या थर्ड ग्रुप की इम्प्योरिटी, ठीक है। ये हमारी क्या हो गई, इम्प्योरिटी हो गई। तो ये हमारा क्या कहलाएगा, एक्सट्रिंसिक Semiconductor कहलाएगा, ठीक है। तो अगर फिफ्थ ग्रुप की मैं बात करूं, किसकी बात करूं, फिफ्थ ग्रुप की अगर मैं बात करूं तो आपका आ जाएगा थर्ड, पहले थर्ड ग्रुप, थर्ड थर्ड ग्रुप, तो थर्ड ग्रुप से क्या होगा, थर्ड ग्रुप के कौन-कौन से ऐसे एलिमेंट हैं, ऐसी इम्प्योरिटी है जो मिलाई जाती है, ठीक है। तो एक बैल गए इंडियन, ठीक है, एक बोरान हो गया, एल्यूमिनियम होगा, गैलियम हो गया और इंडियम हो गया। क्या हो गया, इंडियम हो गया। तो ये क्या है, थर्ड ग्रुप के इम्प्योरिटी हैं, इनके बाहरी सेल में तीन इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। तो ये जो हमारा थर्ड ग्रुप है इसमें बोरान है, एल्यूमिनियम है, गैलियम है, इंडियम है, ये सब इम्प्योरिटीज क्या की जाती हैं, मिलाई जाती हैं। तो सबसे ज़्यादा इसमें थर्ड ग्रुप में सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा बोरान का यूज किया जाता है, किया जाता है। सबसे ज़्यादा इसमें थर्ड ग्रुप में सबसे ज़्यादा किसका यूज किया जाता है, बोरान का यूज किया जाता है। ये चीज़ आपको क्या करना है, याद रखना है। सबसे ज़्यादा किसका यूज किया जाता है, बोरान का। और ये थर्ड ग्रुप की इम्प्योरिटी है। तो देखिए जब, आ, पी टाइप, अगर पी टाइप मैं Semiconductor की बात करूं तो पी टाइप बराबर हो जाएगा आपका intrinsic semiconductor, intrinsic semiconductor plus आपका third group impurity, third group impurity, ठीक है। तो थर्ड ग्रुप की इम्प्योरिटी में कौन-कौन सी इम्प्योरिटी है, बोरान है, एल्यूमिनियम है, गैलियम है, इंडियम है। तो इसको अगर आप इंट्रिंसिक में मिलाएंगे तो पी टाइप Semiconductor बनेगा। तो पी टाइप मतलब पॉजिटिव टाइप, पी टाइप मतलब पॉजिटिव टाइप, ये चीज़ है, पी का मतलब पॉजिटिव टाइप। तो ये पी टाइप Semiconductor बनेगा। अब हम फिफ्थ ग्रुप की इम्प्योरिटी मिलाएंगे तो Semiconductor जो है हमारा दो प्रकार का हो गया, एक पी टाइप और एक एन टाइप। तो किससे, इम्प्योरिटी के हिसाब से, इम्प्योरिटी मिलाने से। तो ये तो हमारा पहला हो गया, ये हमारा क्या हो गया, पहला हो गया। अब इसको मैं मिटा दे रहा हूँ। उसके बाद जो है आपका थर्ड ग्रुप हो गया। अगर मैं एन टाइप की मैं बात करूँ, फिफ्थ ग्रुप पहले बात करूँ, फिफ्थ ग्रुप, फिफ्थ ग्रुप ना देखो, ठीक है। तो ये हमारा फास्फोरस है, एन, एन मतलब नाइट्रोजन है, आर्सेनिक है, एंटीमनी है और बिस्मथ है। इसमें सबसे ज़्यादा यूज किया, किया जाता है। इसके बाहरी सेल में, इन सब के बाहरी सेल में, इन सब के बाहरी सेल में पांच इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, पाए जाते हैं। अगला पॉइंट है उपरोक्त इम्प्योरिटी में, देखिए उपरोक्त इम्प्योरिटी में फास्फोरस, फास्फोरस, फोरस का प्रयोग ज़्यादा होता है, सबसे ज़्यादा होता है, का प्रयोग सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको क्या करना है, याद रखना है। तो इसमें सबसे ज़्यादा यूज किसका होता है, फास्फोरस का। ये तो नाइट्रोजन है, ये नहीं मिलाया जाता है, ये तो गैस के फॉर्म में होता है। ठीक है, ये आपका फास्फोरस है, आर्सेनिक है, एंटीमनी क्या है, बिस्मथ है। इसके बाहरी सेल में कितने इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, पाँच इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। और ये जो इम्प्योरिटी है, अब यहाँ पर एक नोट करके एक और पॉइंट लिखेंगे, नोट करके कि फिफ्थ ग्रुप, फिफ्थ ग्रुप की इम्प्योरिटी को, की इम्प्योरिटी, इम्प्योरिटी को डोनर इम्प्योरिटी कहते हैं, डोनर इम्प्योरिटी कहते हैं। डोनर के स्पेलिंग अगर मिस्टेक हो तो आप लोग सुधार लीजिएगा। तो फिफ्थ ग्रुप की जो इम्प्योरिटी को क्या बोलते हैं, डोनर इम्प्योरिटी कहते हैं। क्या बोलते हैं, डोनर इम्प्योरिटी कहते हैं। ठीक है, फिफ्थ ग्रुप की इम्प्योरिटी को। अगर मैं थर्ड ग्रुप की बात करूं, थर्ड ग्रुप की इम्प्योरिटी को, इम्प्योरिटी को एक्सेप्टर इम्प्योरिटी बोलते हैं, एक्सेप्टर इम्प्योरिटी कहते हैं। क्या बोलते हैं, एक्सेप्टर इम्प्योरिटी कहते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। फिफ्थ ग्रुप की इम्प्योरिटी को जो है डोनर इम्प्योरिटी, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन त्याग देता है, फ्री करता है, और इसे क्या है, ये थर्ड ग्रुप की इम्प्योरिटी को एक्सेप्टर इम्प्योरिटी इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को लेने का काम करता है, तब जा कर के इसका अष्टक वगैरह कंप्लीट होता है। ठीक है, तो वो चीज़ आगे आपको बताएंगे कि कैसे होता है। तो इम्प्योरिटी के बारे में ये सारी चीज़ें आपको जानना क्या है, ज़रूरी है।
तो एक्सट्रिंसिक Semiconductor दो प्रकार का होता है। एक्सट्रिंसिक Semiconductor अभी हमने पढ़ा, extrinsic semiconductor there are two types, एक आपका पी टाइप और एक आपका एन टाइप। पी टाइप बराबर आपका इंट्रिंसिक Semiconductor प्लस आपका third group, third group impurity, third group impurity, और ये बराबर क्या हो जाएगा आपका intrinsic semiconductor plus fourth group impurity. Plus का मतलब ऐड किया जा रहा है इम्प्योरिटी, ठीक है, इम्प्योरिटी मिलाई जाती है। इम्प्योरिटी मिलाने का एक तरीका होता है, एक उसके लिए एक विशिष्ट नियम कानून होता है, तो उस हिसाब से मिलाया जाता है। ऐसा नहीं कि बस ऐसे मिला दिया गया बस हो गया, ठीक है, ऐसे मिलता ही नहीं है। तो एक्सट्रिंसिक Semiconductor जो है, अब इस, इसके बाद जो है हम, अ, एन टाइप Semiconductor को क्या करेंगे, पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिए एन टाइप Semiconductor को पढ़ने से पहले एक चीज़ जानना ज़रूरी है, intrinsic concentration, intrinsic concentration, concentration इलेक्ट्रॉनों के इलेक्ट्रॉन के कंसंट्रेशन, इलेक्ट्रॉन के कंसंट्रेशन कोष्ठक में एन तथा होल के कंसंट्रेशन पी, होल के कंसंट्रेशन पी का गुणनफल स्मॉल पी रहेगा, हमारा स्मॉल पी रहेगा, का गुणनफल हमेशा कांस्टेंट होता है, कांस्टेंट होता है। इस कांस्टेंट को, इस कांस्टेंट को एन आई स्क्वायर से रिप्रेजेंट करते हैं। इस कांस्टेंट को एन आई स्क्वायर से क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। एन आई को क्या बोलते हैं, इंट्रिंसिक कंसंट्रेशन, इंट्रिंसिक कंसंट्रेशन।
ठीक है, तो इसका मतलब क्या है कि इंट्रिंसिक कंसंट्रेशन मतलब एन इंटू पी बराबर क्या हो गया, एन आई का स्क्वायर, और यही क्या रहे आपका कांस्टेंट हमेशा रहता है। कांस्टेंट कैसे कांस्टेंट रहेगा, ये एन आई कैसे कांस्टेंट रह सकता है, मतलब जब एन आपका कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ेगा तो कंसंट्रेशन ऑफ होल क्या होगा, घटेगा। तो एन आई का स्क्वायर हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, हमेशा कांस्टेंट रहेगा। अब कैसे रहता है वो चीज़ आगे आपको बताएंगे। तो ये हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। ठीक है, तो इसको मैं मिटा देता हूँ। अब आते हैं हम एन टाइप Semiconductor पे। तो अगर एन टाइप Semiconductor की मैं बात करूं, एन टाइप Semiconductor आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि एन टाइप Semiconductor में फिफ्थ ग्रुप की इम्प्योरिटी मिलाई जाती है। जब इंट्रिंसिक Semiconductor में फिफ्थ ग्रुप की इम्प्योरिटी मिलाई जाती है, है तो इससे एन टाइप Semiconductor का निर्माण होता है, निर्माण होता है। ठीक है, इससे एन टाइप Semiconductor का क्या होता है, निर्माण होता है। ये हो गया। एन टाइप का मतलब क्या है, निगेटिव टाइप। एन टाइप का मतलब क्या है, निगेटिव टाइप। तो पहले कुछ पॉइंट्स हम इसमें लिख देते हैं, फिर उसके बाद आगे डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, एन टाइप में इलेक्ट्रॉन मेजॉरिटी चार्ज कैरियर को क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे एन टाइप में electron, electrons majority, majority charge carrier को रिप्रेजेंट करते हैं। मेजॉरिटी चार्ज कैरियर मतलब एन टाइप में फ्री इलेक्ट्रॉनों की संख्या बहुत ही ज़्यादा होती है, बहुसंख्यक आवेश वाहक। तो एन टाइप में बहुसंख्यक आवेश वाहक क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन होते हैं, ज़्यादा संख्या में होते हैं। समझ में आया? जबकि एन टाइप में होल, एन टाइप में hole minority, minority charge carrier represent करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब क्या है कि एन टाइप में होल की संख्या क्या होती है? कम होती है। एन टाइप में होल की संख्या हमेशा क्या होती है? कम होती है। ठीक है, तो एन टाइप में इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होती है? ज़्यादा होती है, और होल की संख्या क्या होती है? कम होती है। अब देखिए, एन टाइप में जो इम्प्योरिटी मिलाई जाती है, जो इम्प्योरिटी मिलाई जाती है, जाती है उसे डोनर इम्प्योरिटी कहते हैं, उसे डोनर इम्प्योरिटी कहते हैं। समझ में आया? ये चीज़ जानना जरूरी है। ये हो गया। अभी देखिए, हम आपको समझाए नहीं हैं, बस एक पॉइंट के तौर पर हमने क्या कर दिया है, लिखवा दिया है। ठीक है, हालांकि बहुत सारे लोग पढ़ भी चुके हैं एन टाइप, बहुत आगे जा चुके होंगे, उसके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये सारी चीज़ें तो आप लोग जानते ही होंगे। तो अब मैं देखिए, अ, उसकी संरचना के आधार पे मैं क्या करूँगा, समझाऊँगा। देखिए एक चीज़ और लिख दीजिए, नोट करके लिख लीजिए। डोपिंग करने से, डोपिंग करने से, डोपिंग करने, डोपिंग मत, डोपिंग क्या होता है? डोपिंग का मतलब है कि इंट्रिंसिक, इंट्रिंसिक Semiconductor में इम्प्योरिटी मिलाने के प्रोसेस को, प्रोसेस को डोपिंग कहते हैं। इम्प्योरिटी मिलाने के प्रोसेस को डोपिंग कहते हैं। डोपिंग करने से, करने से करने से Semiconductor की कंडक्टिविटी बढ़ जाती है, कंडक्टिविटी बढ़ जाती है और रेजिस्टेंस घट जाता है, रेजिस्टेंस घट जाता है। अगला पॉइंट, तथा एनर्जी बैंड गैप भी कम हो जाता है। एनर्जी बैंड गैप किस, किसमें होता है? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में भी कम हो जाता है। ठीक है, ये पॉइंट आपको क्या करना है, अच्छे तरीके से नोट करना है। आप समझ ही रहे होंगे भाई, डोपिंग करेंगे तो जो एनर्जी बैंड गैप होता है वो क्या हो जाता है, हमारा कम हो जाता है। अभी बहुत सारी चीज़ें बाकी हैं जिसको बताना बाकी है। अब जैसे देखिए, अगर मैं एन टाइप Semiconductor की मैं बात करूं तो इसमें फिफ्थ ग्रुप की इम्प्योरिटी मिलाएंगे, वो फिफ्थ ग्रुप, हाँ ठीक, फिफ्थ ग्रुप, ठीक है। तो एन टाइप, तो एन टाइप में देखिए, जैसे मान लीजिए हमारे पास क्या हो गया, कई सारे आ, हम फिफ्थ ग्रुप की इम्प्योरिटी में क्या लेंगे, फास्फोरस लेंगे। तो फास्फोरस के बाहरी सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, पाँच इलेक्ट्रॉन होंगे। कितने होंगे, पाँच। तो मान लीजिए मिलाया गया किसमें, जर्मेनियम क्रिस्टल में मिलाया गया, मतलब कोई भी Semiconductor के क्रिस्टल में इसे क्या कर दिया गया, मिला दिया गया, इसे मिलाया गया। तो मान लीजिए फास्फोरस का एक परमाणु अगर मिला दिया गया तो मिलाने से क्या हो जाएगा कि ये फास्फोरस जो है जर्मेनियम परमाणु का स्थान ले लेगा, तो स्थान लिया तो मिल गया, ठीक है। अब वो वाला परमाणु जो है दूसरे जगह पर चला गया। अब यहाँ पे क्या हो गया भाई, ये तो Semiconductor है, इसके बाहरी सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, चार इलेक्ट्रॉन होंगे। यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन हैं, चार इलेक्ट्रॉन हैं, चार इलेक्ट्रॉन। तो जर्मेनियम का ये वाला इलेक्ट्रॉन इसके साथ कोवैलेंट बॉन्ड बना लेता है, जर्मेनियम का ये इलेक्ट्रॉन जो है इसके साथ कोवैलेंट बॉन्ड बना लेता है, और ये वाला जो है इसके साथ कोवैलेंट बॉन्ड बना लेता है, ये वाला इसके साथ कोवैलेंट बॉन्ड बना लेता है, ये वाला इसके साथ बना लेता है, और ये सब बगल वाले से बना लेते हैं। ये वाला अपने बगल वाले से बना लेगा, ये वाला अपने बगल वाले से बना लेगा, ये वाला अपने बगल वाले से बना लेगा, ये वाला भी अपने बगल वाले से बना लेगा, ये वाला भी अपने बगल वाले से बना लेगा, ठीक है। ये वाला, ये सब ऐसे अपने बगल वाले से क्या कर लेते हैं, बना लेते हैं।
लेकिन फास्फोरस का ये जो पांचवा इलेक्ट्रॉन है, क्या ये किसी के साथ कोई भी बॉन्ड बना पाया? नहीं बना पाया, सभी कोवैलेंट बॉन्ड से जुड़ गए। अब देखिए इसके भी बाहरी सेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, इस फास्फोरस के भी बाहरी सेल में आठ इलेक्ट्रॉन, दो दो चार दो छः दो आठ, इसके भी बाहरी सेल में आठ इलेक्ट्रॉन, दो दो चार दो छः दो आठ, दो दो चार दो छः दो आठ, सबके बाहरी सेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। लेकिन क्या अब ये देखिए फास्फोरस का ये जो पांचवा इलेक्ट्रॉन है किसी के साथ कोई भी बॉन्ड नहीं बना पाता है, ठीक है, किसी के साथ कोई भी बॉन्ड नहीं बना पाता है। तो बॉन्ड नहीं बना पाएगा तो ये क्या हो गया, ये वाला इलेक्ट्रॉन हमारा फ्री हो गया, ये इलेक्ट्रॉन क्या हो गया, फ्री हो गया। तो थोड़ा सा भी टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे या वोल्टेज से इसे कनेक्ट करेंगे तो ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, घूमेगा, ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, घूमेगा, और इसी की वजह से धारा का क्या होगा, प्रवाह होगा। तो जब ये इलेक्ट्रॉन फ्री होता है तो यहाँ पर जो है हमारा एक पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। इस पॉजिटिव चार्ज को हम पॉजिटिव डोनर आयन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पॉजिटिव चार्ज को हम पॉजिटिव डोनर आयन बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं? पॉजिटिव डोनर आयन। इसे क्या बोलते हैं? पॉजिटिव डोनर आयन बोलते हैं। तो आप सोचिए कि अगर मान लीजिए हमारा एक परमाणु मिला रहे हैं तो एक इलेक्ट्रॉन फ्री हो रहा है, तो ये एक पॉजिटिव डोनर आयन है। समझ में आया? अगर हम दो परमाणु मिलाएंगे तो दो इलेक्ट्रॉन फ्री होगा, दो पॉजिटिव डोनर आयन होगा। इसी प्रकार बहुत सारे परमाणु इलेक्ट्रॉन परमाणु मिलाएंगे तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन होंगे, और कौन से इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, फ्री होंगे। भाई इसमें होल तो फ्री नहीं हो रहा है, होल कहाँ फ्री हो रहा है, होल कहीं दिख रहा है इसमें, इसमें होल कहीं दिख ही नहीं रहा है। ये जो आपको दिख रहा है गोला ना, ये तो आपका पॉजिटिव चार्ज है जो हमेशा फिक्स होता है। ये पॉजिटिव चार्ज किस वजह से आया? आपको पता है कि जब कोई भी परमाणु जो है इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है तो उसके पास पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, तो ये वही चार्ज है पॉजिटिव, ठीक है। तो ये जो हमारा पॉजिटिव चार्ज है, इस पॉजिटिव चार्ज को हम क्या बोलते हैं, पॉजिटिव डोनर आयन बोलते हैं। तो जितने पॉजिटिव डोनर आयन होंगे लगभग उतने ही फ्री इलेक्ट्रॉन भी होंगे। समझ में आया? तो concentration of electron positive donor ion के क्या होता है, बराबर होता है। तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या लगभग पॉजिटिव डोनर आयन के क्या होगा, बराबर होगा। तो अब इस इलेक्ट्रॉन की वजह से धारा का क्या होने लगता है, प्रवाह होने लगता है। समझ में आया? अब इतनी बातें आपको समझ में आ गई। अब ये हमारा क्या हो गया, फ्री इलेक्ट्रॉन हो गया, फ्री इलेक्ट्रॉन हो गया। समझ में आया? तो ऐसे बहुत सारे आइटम्स हम क्या करेंगे, मिलाएंगे। मिलाने के बाद जो है उतने ही इलेक्ट्रॉन फ्री होंगे जितने आइटम हम क्या करेंगे, मिलाएंगे, और उतने ही पॉजिटिव डोनर आयन भी होंगे। समझ में आया? लेकिन इसमें कुछ माइनॉरिटी चार्ज कैरियर भी डेवलप होते हैं, लेकिन वो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर किसकी वजह से डेवलप होते हैं, टेम्परेचर की वजह से वो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर क्या होते हैं, डेवलप होते हैं, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए टेम्परेचर की वजह से कोई बांड टूट गया, यहाँ पर तो कोई बांड टूटा नहीं है, लेकिन टेम्परेचर अगर इंक्रीज होगा तो आपको पता है कि टेन टू पावर नाइन सामान्य टेम्परेचर पर 300 केल्विन पर जो है टेन पावर नाइन एटम्स में से जो है कोई एक एटम्स का बांड क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। जब एक एटम्स का बांड टूट जाएगा तो उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन और एक होल क्या हो जाएगा, फ्री हो जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन तो मेजॉरिटी कहलाएगा, लेकिन होल क्या कहलाएगा, माइनॉरिटी कहलाएगा, क्योंकि होल की संख्या कम होती है भाई, बांड बहुत सारा थोड़ी ना टूटेगा। तो सामान्य टेम्परेचर पे तो कोई डिवाइस क्या करती है, वर्क करती है। तो सामान्य टेम्परेचर पर टेन टू पावर नाइन एटम्स में से किसी एक एटम का ही बांड क्या होगा, टूटेगा। किसी का भी टूट सकता है, कहीं भी एक आध बांड क्या हो सकता है, टूट सकता है। तो इलेक्ट्रॉन तो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर होगा, बहुत ज़्यादा संख्या में होंगे, लेकिन होल क्या होंगे, माइनॉरिटी में होंगे, क्योंकि होल तो केवल उसी वजह से डेवलप होगा ना, किसकी वजह से, टेम्परेचर की वजह से क्या होगा, प्रोड्यूस होगा। इसमें तो इसमें होल जो है, होल की संख्या कम होती है, इसलिए होल माइनॉरिटी चार्ज कैरियर होते हैं, और इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होती है, ज़्यादा होती है, इसलिए इलेक्ट्रॉन जो है मेजॉरिटी चार्ज कैरियर कहलाते हैं। ठीक है, अब देखिए अगर जीरो केल्विन पर, जीरो केल्विन की अगर मैं बात करें तो जीरो केल्विन पर कोई भी Semiconductor इंसुलेटर की तरह व्यवहार करता है। यहाँ पर लिखेंगे कि जीरो केल्विन पर कोई भी Semiconductor इंसुलेटर होता है, इंसुलेटर होता है। समझ में आया? ये चीज़ आपको याद रखना है। अगर हमारा एक्सट्रिंसिक Semiconductor में एन टाइप Semiconductor है तो ये भी जीरो केल्विन पर जो है एक इंसुलेटर की तरह बिहेव करेगा, इसमें कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगी। ठीक है, अब ध्यान से देखिए, अब आपको जो है एनर्जी बैंड डायग्राम के अनुसार हम इसे क्या करते हैं, समझाते हैं। जैसे हमारे पास क्या था, एक कंडक्शन बांड होता है और एक हमारे पास क्या होता है, लंबा लंबा बना के, ठीक है। तो भाई ये तो ये हमारा क्या हो गया, कंडक्शन बांड हो गया, और ये हमारा क्या हो गया, वैलेंस बांड हो गया। और वैलेंस बांड में ये आपका क्या है, वैलेंस बांड का हायर एनर्जी लेवल है, और ये हमारा क्या है, ये डोनर एनर्जी लेवल है, ईडी, ठीक है, ये डोनर एनर्जी लेवल है, और ये ये वैलेंस बांड का हायर एनर्जी लेवल है, ठीक है, और ये कंडक्शन बांड का लोअर एनर्जी लेवल है। तो इनके बीच जो गैप होता है उसी को क्या बोला जाता है, एनर्जी बैंड गैप। तो देखिए होता क्या है कि जैसे एन टाइप Semiconductor है, ठीक है, तो एन टाइप Semiconductor के केस में कंडक्शन बैंड के नज़दीक जैसे ही हम इम्प्योरिटी को क्या करते हैं, एन टाइप Semiconductor में मिलाते हैं, वैसे ही एक एनर्जी लेवल क्रिएट हो जाता है। एक क्या क्रिएट हो जाता है, एनर्जी लेवल हमारा क्या हो जाता है, क्रिएट हो जाता है। एक नया एनर्जी लेवल क्रिएट हो जाता है। तो वो एनर्जी लेवल जो है कंडक्शन बैंड के क्या होता है, एकदम नज़दीक होता है, ठीक है। तो एक कंडक्शन बैंड के नज़दीक जो है एक नया एनर्जी लेवल क्रिएट हो जाएगा, जिसे हम क्या बोलते हैं, donor energy level, ED, ED बोलते हैं शायद, हाँ। ये तो कंडक्शन बैंड का है ना, तो इसे ईसी से रिप्रेजेंट करेंगे और इसे ईडी से रिप्रेजेंट करेंगे। ईडी हमारा क्या है, ईडी, ईडी हमारा डोनर एनर्जी लेवल है, डोनर एनर्जी लेवल। यह एनर्जी लेवल, यह एनर्जी लेवल सीबी के नज़दीक होता है, सीबी के नज़दीक होता है। देखिए ईडी हमारा क्या है, डोनर एनर्जी लेवल। जैसे ही हम एन टाइप मतलब इंट्रिंसिक Semiconductor में जब हम फिफ्थ ग्रुप की इम्प्योरिटी मिलाते हैं तो उस केस में क्या हो जाता है कि एक नया एनर्जी लेवल क्रिएट हो जाता है और वो एनर्जी लेवल कंडक्शन बैंड के नज़दीक ही होता है और इसे डोनर एनर्जी लेवल के नाम से हम क्या करते हैं, जानते हैं। इसे किसके नाम से जानते हैं, डोनर एनर्जी लेवल के नाम से हम क्या करते हैं, जानते हैं। तो डोनर एनर्जी लेवल में क्या होगा, इस डोनर एनर्जी लेवल में मैं आपको बता रहा हूँ कि इस डोनर एनर्जी लेवल में, डोनर एनर्जी लेवल में फास्फोरस का पांचवा इलेक्ट्रॉन होगा। इम्प्योरिटी, इम्प्योरिटी एटम का, भाई इम्प्योरिटी, इम्प्योरिटी एटम का पांचवा इलेक्ट्रॉन होगा, पांचवा, पांचवा इलेक्ट्रॉन होगा जो फ्री होता है, फ्री होता है। समझ में आया? तो जो हमारा फास्फोरस का पांचवा इलेक्ट्रॉन है जो किसी के साथ कोई भी बॉन्ड नहीं बना पाया, ठीक है, वो इसी एनर्जी लेवल में होता है जिसे डोनर एनर्जी लेवल के नाम से क्या करते हैं, जानते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन होंगे, बहुत सारे आइटम्स अगर हमने पंप, अ, मिला दिए हैं, बहुत सारे फास्फोरस परमाणु या फिफ्थ ग्रुप की इम्प्योरिटी बहुत सारी मिला दिए हैं। मान लीजिए पाँच इम्प्योरिटी हमने मिलाया है फिफ्थ ग्रुप में, जैसे फास्फोरस के पाँच परमाणु मिलाए हैं तो पाँच फ्री इलेक्ट्रॉन होंगे, एक दो तीन चार पाँच। समझ में आया? तो अब क्या होता है कि जैसे ही टेम्परेचर, जैसे ही, जैसे ही टेम्परेचर, जैसे ही टेम्परेचर जीरो केल्विन से 300 केल्विन मतलब सामान्य टेम्परेचर तक बढ़ाया जाता है, तक बढ़ता है, ऐसे लिखे तक बढ़ता है, तो इस समय, इस समय सभी, सभी इलेक्ट्रॉन, सभी इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में पहुंच जाते हैं। सभी इलेक्ट्रॉन सफिशिएंट एनर्जी पा करके, देखिए टेम्परेचर बढ़ रहा है ना, तो टेम्परेचर जीरो केल्विन से 300 केल्विन तक बढ़ा तो एनर्जी मिलेगी इलेक्ट्रॉन को, तो sufficient energy, sufficient, sufficient energy, energy प्राप्त करके, प्राप्त करके कंडक्शन बैंड में पहुंच जाते हैं, पहुंच जाते हैं। सफिशिएंट एनर्जी प्राप्त करके जो है वो किस में पहुंच जाते हैं, कंडक्शन बैंड में पहुंच जाते हैं। ठीक है, अब इसे मिटा दे रहे हैं। तो कंडक्शन बैंड में कैसे पहुंच रहे हैं भाई, सिंपल सी बात है। तो जैसे ही टेम्परेचर को क्या किया जाएगा, जैसे ही टेम्परेचर को हमने जीरो केल्विन से कितना किया, 300 केल्विन किया, तो ये पाया गया कि ये वाला जो इलेक्ट्रॉन था यहाँ पर चला आया। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जब ये देखिए, जब एटम ने इलेक्ट्रॉन को त्याग दिया तो इसके पास कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज। ये वाला इलेक्ट्रॉन कहाँ पर चला गया, यहाँ पर चला गया ये वाला, तो यहाँ पर भी एक पॉजिटिव चार्ज आएगा। यहाँ सभी इलेक्ट्रॉन जो है कहाँ पर पहुँच गए, कंडक्शन बैंड में। तो यहाँ, यहाँ क्या आएगा बताइए, पॉजिटिव चार्ज आएगा, आएगा कि नहीं। तो ये क्या कहलाता है, देखिए इनके बीच की जो दूरी होगी वो तो ईजी होगी, जिसे एनर्जी बैंड गैप कहते हैं। तो ये हमारा क्या कहलाएगा भाई, ये जो हमारा होता है ये पॉजिटिव डोनर आयन है, ये पॉजिटिव डोनर आयन, समझ में आया, पॉजिटिव डोनर आयन। ये तो हमारा वैलेंस बॉन्ड है, ये क्या है, वैलेंस बॉन्ड है, समझ में आया, ये हमारा क्या है, वैलेंस बॉन्ड है, दिखाई दे रहा होगा। ये हमारा क्या है आपका, ये पॉजिटिव डोनर आयन है, इसको इस साइड लिखें, पॉजिटिव डोनर आयन, ये हमारा क्या है, पॉजिटिव डोनर आयन है। ठीक है, अब उसके बाद अब आपको पता है कि जीरो केल्विन से हमने टेम्परेचर 300 केल्विन तक हमने क्या किया, बढ़ाया। तो बढ़ाया तो ये डोनर एनर्जी लेवल से इलेक्ट्रॉन निकल करके किसमें चले गए, कंडक्शन बैंड में। अब हो गया। लेकिन आपको पता है कि सामान्य टेम्परेचर पर, सामान्य टेम्परेचर पर क्या होता है कि वैलेंस बॉन्ड में जो जो वैलेंस बॉन्ड होता है उसमें जो बॉन्ड बंधे होते हैं, सामान्य टेम्परेचर पर ये पाया गया कि ten to power nine atoms में किसी एक एटम का बॉन्ड क्या हो जाता है, टूट जाता है। तो टूटने से इलेक्ट्रॉन फ्री होगा और होल फ्री होगा। तो सिंपल सी बात है, बॉन्ड कहाँ पर टूटेगा, जहाँ बॉन्ड तो आपका किस में होगा, वैलेंस बॉन्ड में होगा। तो वैलेंस बॉन्ड में बॉन्ड क्या होगा, टूटेगा, तो एक इलेक्ट्रॉन फ्री होगा और एक होल फ्री होगा। तो होल के पास तो पॉजिटिव चार्ज होगा, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन तीन सौ, तीन सौ केल्विन पर जो है सफिशिएंट एनर्जी प्राप्त करके जो है कहाँ पर पहुँच जाता है, यहाँ पर पहुँच जाता है। पहुँच गया कि नहीं? तो यहाँ पर जब पहुँच गया तो ये तो हमारा क्या है, ये तो मेजॉरिटी में पहुँच गया ना, लेकिन ये क्या हो गया हमारा, ये तो होल हो गया। इसे क्या बोलेंगे, होल। होल हमेशा वैलेंस बॉन्ड में होता है, होल हमेशा वैलेंस बॉन्ड में होता है। होल हमेशा किस में होता है, वैलेंस बॉन्ड में होता है। ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखना है। तो ये हमारा क्या हो गया, होल। तो होल की संख्या देखिए कम है, जबकि इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या है, ज़्यादा है। तो इसमें इलेक्ट्रॉन मेजॉरिटी चार्ज कैरियर को रिप्रेजेंट करेंगे, जबकि होल माइनॉरिटी चार्ज कैरियर को रिप्रेजेंट करेगा। ये तो टेम्परेचर की वजह से डेवलप हुआ है, लेकिन ये सब के सब इलेक्ट्रॉन डोपिंग की वजह से हैं। ये सारे इलेक्ट्रॉन किसकी वजह से हैं, डोपिंग की वजह से। और ये एक इलेक्ट्रॉन किसकी वजह से है, टेम्परेचर की वजह से। एक इलेक्ट्रॉन और होल किसकी वजह से है, टेम्परेचर की वजह से। तो इलेक्ट्रॉन तो मेजॉरिटी में जाएगा आपका, जो भी हो। और ये होल हमारा क्या होगा, माइनॉरिटी में होगा। तो होल माइनॉरिटी में होगा, इलेक्ट्रॉन किस में जाएगा, मेजॉरिटी में होगा। ठीक है, तो ये चीज़ याद। अब देखिए जि-, लगभग जितनी संख्या इलेक्ट्रॉन की है उतनी ही संख्या क्या है, पॉजिटिव डोनर आयन की है। तो आप सोचिए कि एन क्या है, कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन। एन हमारा क्या है, कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, और हमारा एन डी क्या है, number of positive donor ion, number of concentration of positive donor ion, concentration उनकी संख्या से, कंसंट्रेशन का मतलब उनकी संख्या से, ठीक है, concentration of positive donor, donor ion. ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या है कि कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन लगभग किसके बराबर होता है, कंसंट्रेशन ऑफ डोनर के बराबर होता है। ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखना है। एन टाइप Semiconductor में concentration of electron concentration of donor ion के क्या होता है, ब-, लगभग बराबर होता है। लगभग क्यों कहा गया, कि देखिए यहाँ पर देखिए पाँच इलेक्ट्रॉन थे तो पाँच पाँच टू डोनर आयन थे, लेकिन यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन और आ गया तो इसलिए लगभग बोला जा रहा है। क्या बोला जा रहा है, लगभग, नहीं तो आपस में एकदम से क्या होता है, बराबर होता है, क्योंकि यहाँ पे बांड भी तो टूट जाता है, तो टूटने की वजह से जो है एक इलेक्ट्रॉन इसमें बढ़ गया, तो इसलिए हम लगभग लगा दिए। तो थोड़ा सा ज़्यादा ही होता है बल्कि, लेकिन लगभग हम इसे मान के चलेंगे कि उसकी संख्या उसकी संख्या के क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। तो जैसे ही टेम्परेचर जीरो से 300 डिग्री केल्विन बढ़ता है तो उस कंडीशन में इसमें डोनर एनर्जी लेवल के सारे इलेक्ट्रॉन किसमें पहुंच जाते हैं, वैलेंस बांड में पहुंच जाते हैं। जिस और इस वैलेंस बांड में जो इलेक्ट्रॉन होता है इसी की वजह से धारा का क्या होता है, प्रवाह होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। तो आज का क्लास यहीं तक, धन्यवाद। वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, फर्स्ट ईयर वालों को जोड़ने का प्रयास कीजिए। अब क्लास जो है डेली चलेगा, किसी प्रॉब्लम की वजह से क्लास नहीं चल पा रही थी। जो लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।